नमस्कार and welcome back to the channel again. दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको वो चीज़ बताने जा रहा हूँ जो कि एक बहुत ही बड़ा हिडन सीक्रेट है, बहुत ही कारगर है। इसमें अगर आप छोटे छोटे ट्रेड लेते हैं तो बहुत ही अच्छे ये ट्रेड आपके लिए होने वाले हैं। मैक्सिमम जो ट्रेड होंगे वो प्रॉफिटेबल ही होंगे अगर आप जिस तरह से मैं बताऊंगा, अगर आप उसी तरीके से ट्रेड लेते हैं। तो मेक श्योर कि वीडियो को पूरा देखें। चैनल को अगर आपने पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलने वाली है। वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना, क्योंकि वीडियो बनाने में थोड़ी सी मेहनत लगती है, तो लाइक और कमेंट अगर मिल जाए तो बल्ले बल्ले हो जाती है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, हमें देखना ये है option trading में कि जब मार्केट खुलती है तो ट्रेंड क्या है, अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है या साइडवेज है। ठीक है, ये तीनों चीज़ें अगर आपको समझ में आने लगी, साइडवेज है या अप ट्रेंड है या फिर डाउन ट्रेंड है, अगर ये तीनों चीज़ें आप समझने लगे कि ये जो है ये डाउन ट्रेंड है, ये जो है ये अप ट्रेंड है और ये जो है ये एक साइडवेज कंडीशन है। ठीक है, अगर ये चीज़ें आपको समझ में आने लगी तो समझिए कि आपका 80% काम हो चुका है। ठीक है, तो पहले तो आप ये सब चीज़ें समझिए, फिर उसके बाद आपको समझना है support and resistance. Support and resistance सीधे सीधे भी होते हैं और थोड़े आड़े तिरछे भी होते हैं। तो जिस तरीके से मैं आपको अभी देखिए बताता हूँ, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये इसने यहाँ पे प्राइस ने सपोर्ट लिया। ठीक है, तो यहाँ पर ये लाइन हमने खींची, तो ये एक सपोर्ट यहाँ पर है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस का भी काम किया, और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी इसने सपोर्ट का काम किया, यहाँ पर भी सपोर्ट का काम किया। ठीक है, तो ये चीज़ें पीछे से ही चलती आती हैं, तो इन सब चीज़ों को आपको समझना है। ये तो हो गया सीधा रेजिस्टेंस एंड सीधी सपोर्ट। जब प्राइस ऊपर चला जाएगा, नीचे आएगा तो सपोर्ट है, और अगर ऊपर नहीं जा रहा है तो वही इसका रेजिस्टेंस है। ठीक है, एक होता है कि आड़े तिरछे रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट, वो किस तरह से होते हैं, वो देखिए कुछ इस तरीके से होते हैं जैसे कि मैंने ऑलरेडी लगाए हुए हैं। ये देखिए, ये यहाँ पर फ़िलहाल ये रेजिस्टेंस है, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लिया। जब यहाँ से ब्रेक होगा तो वो ब्रेकआउट हो जाएगा। ठीक उसी तरह नीचे कहाँ कहाँ सपोर्ट लिया वो भी आपको यहाँ पे मार्किंग करनी होती है। तो ये थोड़े तिरछे तरीके के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हो गए, और इसी तरह से बीच में भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होते हैं। जिस तरह से ये लाइन लगाई हुई है, प्राइस यहाँ आया, सपोर्ट लिया, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, तो ये एक हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट हो गया।
ठीक है, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, देखिए हल्का सा फेक आउट हुआ था लेकिन वापस से प्राइस फिर से अंदर आ गया, तो ये भी एक रेजिस्टेंस पॉइंट हुआ। यहाँ से सीधा ब्रेक हुआ, प्राइस ऊपर गया, ऊपर के रेजिस्टेंस को टच किया, नीचे आया, सपोर्ट लिया और यहाँ पे फिर से रेजिस्टेंस लिया। तो ये आड़े तिरछे रेजिस्टेंस सपोर्ट और सीधे सीधे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, इन चीज़ों को भी आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। अब इन सब चीज़ों को समझने के बाद जब आप ये सब चीज़ें समझने लगे तो आपको क्या करना है, bank nifty या nifty 50 जो भी आप trading करना चाहते हैं, जिसमें भी option trading करना चाहते हैं, उसका चार्ट आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स में जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है E M A। E M A आप लिखेंगे तो मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, ये trading व्यू डॉट कॉम का इंडिकेटर है, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, ये आपको सभी तरह के ब्रोकर के जो चार्ट होते हैं उनमें मिल जाएगा। जैसे कि आप एंजल अगर यूज़ कर रहे हैं उसमें मिल जाएगा, Zerodha यूज़ कर रहे हैं उसमें मिल जाएगा, या आप Dhan यूज़ कर रहे हैं उसमें भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये मैं फ़िलहाल trading व्यू पे आपको बता रहा हूँ। तो trading व्यू ही मैक्सिमम चार्ट देखने के लिए यूज़ करना चाहिए और ट्रेड लेने के लिए अपने ब्रोकर का चार्ट यूज़ करना चाहिए। अगर आप trading देख रहे हैं, चार्टिंग अगर कर रहे हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप trading व्यू डॉट कॉम की वेबसाइट पे चार्टिंग करें। तो ये हो गए आड़े तिरछे रेजिस्टेंस और सीधे रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट। इन सब चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। अगर आप समझ गए हैं तो फिर आगे की बात करते हैं। ई एम ए हमने ले लिया है, इसकी सेटिंग में जाके अगर ये 5 आता है तो आपको इसको 9 कर लेना है। यहाँ पे ऑफसेट को 0 रखना है और यहाँ पर एस एम ए लिखा हुआ आएगा तो आपको इसको ई एम ए कर लेना है। लेंथ को 5 ही रखना है, ओके पे कर देना है क्लिक। और लाइन आप येलो देख रहे होंगे तो ये लाइन आपको ब्लू मिलेगी। स्टाइल में जाने के बाद आपको ई एम ए की जो लाइन है उसको कोई भी कलर जो भी आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हैं, वाइट भी कर सकते हैं या येलो कर सकते हैं। थिकनेस चाहे तो यहाँ से आप इसकी बढ़ा सकते हैं। ये दो तीन आपको काम करने हैं और फिर आपका जो चार्ट है वो रेडी है ट्रेड्स लेने के लिए। ठीक है, अब आपको क्या देखना है, देखिए चलिए यहीं पर ले लेते हैं। मैंने आज दो तीन ट्रेड लिए हैं जो कि तीनों के तीनों सक्सेसफुल रहे हैं, आज एक भी असल मेरा हिट नहीं हुआ है। तो मार्केट यहाँ पर ओपन हुई थी, रेड कैंडल पे ओपन हुई थी, ये 9:15 की कैंडल है, आज की ही कैंडल है। यहाँ पर मार्केट ओपन हुई थी और ये यहाँ पर एक इसने डोजी टाइप कैंडल बनाई ग्रीन। ठीक है, तो जब भी कोई बड़ी कैंडल आती है उसके बाद जब ग्रीन कैंडल आती है तो मैक्सिमम चांसेस होते हैं रिवर्सल के। तो यहाँ पर ये जो एक डाउनफॉल था, सबसे पहले तो हमने इसको देखा, ये डाउनफॉल था, डाउन ट्रेंड था और डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पर अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि डाउन ट्रेंड और अप ट्रेंड को भी आपको पहचानना आना चाहिए। तो यहाँ से एक लाइन ले लेते हैं, ट्रेंड लाइन, और ये रहा वो डाउन ट्रेंड।
यहाँ से इसने रिवर्सल लिया, डाउन ट्रेंड अप ट्रेंड में कन्वर्ट हुआ। तो मैक्सिमम लोगों के दिमाग में क्या चल रहा होगा, मैक्सिमम लोगों के दिमाग में ये चल रहा होगा कि ये जो डाउन ट्रेंड था ये ख़त्म हुआ और यहाँ से एक छोटा या बड़ा अप ट्रेंड आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मार्केट क्लोज हुई और आज की जो मार्केट है वो इस रेड कैंडल से ओपन हुई है। इस रेड कैंडल ने लोगों की मेंटेलिटी पे, लोगों की साइकोलॉजी पे अटैक किया, ठीक है। ये रेड कैंडल आई तो सभी लोगों ने सोचा होगा कि अब जो है मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड जाएगी, नीचे की तरफ जाएगी। लेकिन हुआ क्या, यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनी, वापस से एक ग्रीन कैंडल बनी, प्राइस आ गया एमए के ऊपर, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर। तो जब भी प्राइस एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर आता है तब आपको कॉल बाय करनी है, लेकिन उसकी एक कंडीशन है, डाउन ट्रेंड में आपको कॉल बाय नहीं करनी है, अप ट्रेंड में ही आपको कॉल बाय करनी है। यहाँ से यहाँ तक अभी अप ट्रेंड था, ये देखिए यहाँ पे मैं मार्किंग करता हूँ, ये देखिए यहीं पर इसने सपोर्ट लिया, ये एक सपोर्ट लाइन हम यहाँ पर बना देते हैं, ये बन गई हमारी सपोर्ट लाइन। तो यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया अगेन, यहाँ से ग्रीन कैंडल बन गई, यानी कि ये सपोर्ट अभी काम कर रही है। तो यहाँ से मैंने ट्रेड लिया सुबह, ये देखिए यहाँ पर, और जो प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो था वो था वन टू टू, लॉस होगा तो एक रुपये का, प्रॉफिट होगा तो दो रुपये का। तो यहाँ पर ये टारगेट मेरा एकदम से हिट हुआ पहली दूसरी कैंडल में। फाइव मिनट का चार्ट आपको यूज़ करना है, ठीक है, फाइव मिनट या वन मिनट का भी आप यूज़ कर सकते हैं, फिफ्टीन मिनट पे आपको नहीं जाना है। और रियल ट्रेड करने से पहले मैं आपको यही कहूँगा कि पेपर trading करें या थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करें, तभी जाके आप रियल ट्रेड करें, क्योंकि option trading काफ़ी ज़्यादा risky होती है, तो मैं नहीं चाहता कि आपका लॉस वगैरह हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये ट्रेड मैंने लिया, आप देख सकते हैं यहाँ पे टारगेट हिट हुआ। उसके बाद प्राइस फिर से नीचे आया, यहाँ पे मैंने पुट बाय नहीं की क्योंकि प्राइस अप ट्रेंड में है। जब प्राइस अप ट्रेंड में होता है आपको पुट की तरफ देखना भी नहीं है, आपको केवल कॉल की तरफ देखना होता है, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है जो मैंने अभी आपको बताई, resistance, support, down trend, up trend, और अगर अप ट्रेंड में प्राइस है तो कॉल बाय कीजिए, डाउन ट्रेंड में प्राइस है तो पुट बाय कीजिए। अब देखिए यहाँ पर दूसरा ट्रेड मैंने कैसे लिया। अब दूसरा जो ट्रेड लिया मैंने वो यहाँ पर लिया, ये कैंडल ऊपर से नीचे आई एमए पे, इसने सपोर्ट लिया और यहाँ से ग्रीन कैंडल बनी, तो यहीं पर मैंने जो है ट्रेड ले लिया। एसएल को लगाया मैंने रिसेंट स्विंग लो के नीचे, यानी कि जो कैंडल का लो बना था यहाँ पर, और टारगेट था मेरा वन टू टू का, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कंप्लीट हुआ यहाँ पर।
एक ट्रेड ये हो गया। उसके बाद जो नेक्स्ट ट्रेड मैंने लिया वो लिया जब यहाँ से कैंडल रेड नीचे आई और फिर वापस से जब ग्रीन कैंडल बनी, इसी ट्रेंड लाइन पे इसने सपोर्ट लिया, वापस से ग्रीन कैंडल बनी। तो ग्रीन कैंडल के बाद जब ये कैंडल बन रही थी यहाँ पर मैंने लिया ट्रेड, यहाँ से ये स्टार्ट हुई और यहाँ का मैंने लगाया एसएल और प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो मेरा था वन टू टू का, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से ये वाला टारगेट भी हमारा हिट हुआ। तो इस तरीके से मैंने तीन ट्रेड लिया आज और तीनों में एक में भी एसएल मेरा हिट नहीं हुआ। तो बेसिक सा फंडा क्या है, सबसे पहले आपको डाउन ट्रेंड और अप ट्रेंड निकालना है। अप ट्रेंड है तो कॉल बाय करनी है, डाउन ट्रेंड है तो पुट बाय करनी है। तो मेरा जो रूटीन होता है ट्रेड लेने का वो होता है कि या तो मेरे दो एसएल अगर कंटिन्यू हिट हो जाते हैं तो मैं trading उस दिन के लिए क्लोज़ कर देता हूँ, या तीन ट्रेड जब टारगेट मेरे हिट हो जाते हैं तो भी मैं trading बंद कर देता हूँ। ओवर trading मैं नहीं करता। तीन ट्रेड या तो सक्सेसफुल या फिर दो ट्रेड अनसक्सेसफुल, ये मेरा सिंपल सा फंडा है। अगर शुरू में ही पहला एसएल हिट होता है, दूसरा हिट होता है तो मैं trading बंद कर देता हूँ, चाहे सुबह के साढ़े नौ ही क्यों ना बजे हो, ठीक है। अगर मेरे ट्रेड सक्सेसफुल होते हैं तो मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम तीन ट्रेड लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं अपनी trading को क्लोज कर देता हूँ। तो ये मेरा रूटीन रहता है। अब ऐसा नहीं है कि मेरे एसएल हिट नहीं होते, एसएल भी हिट होते हैं। कभी-कभी दोनों के दोनों एसएल हिट हो जाते हैं, कभी-कभी तीनों के तीनों टारगेट भी हिट होते हैं। मैक्सिमम ट्रेड्स जो होते हैं वो प्रॉफिटेबल ही होते हैं। मैं आपको विश्वास दिला रहा हूँ कि अगर आप इस तरीके से ट्रेड को लेंगे, सोचेंगे, समझेंगे, down trend, up trend, support and resistance और साथ में ये ईएमए, इन तीनों चीज़ों को समझ के जब आप चलेंगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोग trading कर पाएंगे। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाना। सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।